नमस्कार दर्शकों, एक बार फिर स्वागत करती हूं आपका Khabar 24 News के सावन स्पेशल प्रोग्राम में। सावन स्पेशल में लगातार खबर 24 आपको भगवान शिव की अलग-अलग गाथाएं, अलग-अलग कथाएं बता रहा है, जिसमें हो सकता है आपको कुछ संदेह हो, यानी कि कुछ प्रश्न जो भगवान के चमत्कारों को लेकर के अक्सर भक्तों में बने रहते हैं, क्योंकि भक्त इतनी सच्ची भावना से भगवानों की पूजा करते हैं। अपने आराध्य देव, यदि आप शिव जी को मानते हैं तो शिव जी की ऐसी कई रोचक कथाएं हैं जो हम आपको Khabar 24 पर लगातार बताते हैं और आपके प्रश्नों का, प्रश्नों को स्पष्ट करते हैं। आज जो हमारा प्रोग्राम है, आज जो हम एपिसोड लेकर आए हैं, इसमें हम आपको भगवान शिव की एक बहुत ही बहुत ही रोचक कथा सुनाने वाले हैं, जिसके अनुसार एक राक्षस से डरकर भगवान शिव भागने लगे और भगवान विष्णु ने उनकी रक्षा की। भगवान शिव का स्वयं का दिया वरदान भी वरदान ही उनके लिए भारी पड़ गया और उन्हें अपने वरदान के कारण भागना पड़ा, दौड़ लगानी पड़ी। और उसके बाद कहीं जाकर जब भगवान विष्णु से, यानी कि भगवान शिव के संरक्षक से उन्होंने प्रार्थना की तो भगवान शिव ने भोलेनाथ की रक्षा की। कैसे पूरा ये कहानी रही है, आज के इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे। भगवान शिव के बारे में एक कथा प्रचलित है कि वह थोड़ी सी तपस्या से ही आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं। हालांकि कई ऐसे उदाहरण भी हैं जब किसी ने बड़ा वरदान पाने ने उनकी कठिन तपस्या भी की है। लंकाधिपति रावण ने भी अमरत्व का वरदान पाने के लिए भगवान शिव को अपने दस सिर चढ़ा दिए थे। भगवान शिव से जुड़ी ऐसी ही एक और कहानी है जिसमें एक राक्षस ने शिव जी की घोर तपस्या कर उन्हें प्रसन्न किया। हालांकि वरदान देकर भगवान शिव खुद ही मुसीबत में फंस गए थे। बाद में भगवान विष्णु ने उन्हें इस मुसीबत से छुटकारा दिलाया था। कहानी के मुताबिक एक बार महर्षि नारद धरती पर घूम रहे थे। रास्ते में उन्हें भस्मासुर नाम का राक्षस मिला। नारद मुनि को देखते ही उसने कहा कि मैं आपसे कुछ सलाह लेना चाहता हूं। आप मुझे बताइए कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश में कौन देवता जल्द प्रसन्न हो जाते हैं। महर्षि नारद ने बहुत सोचने के बाद कहा कि वैसे तो तुम तीनों महादेवों में से किसी को भी तपस्या कर सकते हो, लेकिन ब्रह्मा और विष्णु जल्दी प्रसन्न नहीं होते। भगवान शंकर थोड़ी सी आराधना से ही प्रसन्न हो जाते हैं। वे अपने भक्त की इच्छा पूरी करने के लिए सोच विचार नहीं करते। भस्मासुर ने भगवान शंकर की आराधना करने का फैसला किया और हिमालय के केदार क्षेत्र में जाकर आराधना करने लगा। यज्ञ, तप, जप, ध्यान सब प्रकार से वह पूजा पाठ करने लगा। कुछ दिनों के बाद उसने सोचा कि मैं शरीर और प्राण प्राण को ही भगवान शिव को अर्पित कर दूंगा। ऐसा सोचकर वह अपने शरीर का मांस काट काट कर यज्ञ कुंड में डालने लगा।
लेकिन भगवान शिव प्रसन्न नहीं हुए। परेशान होकर एक दिन उसने अपना शीश काटकर भगवान शिव को अर्पित करने का फैसला किया। स्नान ध्यान कर जैसे ही उसने खड़ग उठाकर अपना शीश काटना चाहा कि भगवान शंकर वहां प्रकट होकर बोले कि बस करो, तुम्हारी तपस्या पूरी हुई, मैं तुम पर प्रसन्न हूं, वर मांगो। उसने भगवान शिव से कहा कि वह उन्हें अपने हाथों से किसी के सिर को छूकर किसी के भी शरीर को भस्म करने की शक्ति प्रदान करे। शिव को आश्चर्य हुआ कि भस्मासुर ने ऐसा वरदान क्यों मांगा। भगवान शिव ने आशीर्वाद दिया और भस्मासुर की इच्छा पूरी की। भगवान शिव उस गलती से अनजान थे जो उन्होंने कर दी थी। भस्मासुर हंसा और उसने भगवान शिव से कहा कि वह स्वयं भगवान शिव से अधिक शक्तिशाली है। उसने भगवान शिव से कहा कि वह चाहे तो भगवान शिव को जलाकर भस्म कर सकता है। यह सुनकर शिव जी हैरान रह गए। भस्मासुर ने भगवान शिव से कहा कि वह उस धरती उस पर अपनी शक्ति का परीक्षण करना चाहते हैं। उन्होंने शिव जी से कहा कि वह अपनी शक्ति का परीक्षण करने के लिए भगवान शिव पर अपना हाथ रखेंगे। भस्मासुर के अपनी ओर आते ही शिव दौड़ने लगे। शिव जी ने यह भी महसूस किया कि वह अपने शब्दों को वापस नहीं ले सकते थे। यदि वह असुर को अपने सिर को छूने की अनुमति दे देते तो शिव भस्म हो जाते। यह पूरी नीति को बदल देता, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए। शिव जी ने भगवान विष्णु से प्रार्थना की, जो उनकी मदद करने के लिए संरक्षक भगवान थे। भस्मासुर जंगल के अंदर शिव का पीछा करने वाला था, लेकिन वह रुक गया। उसने देखा कि सामने एक बहुत सुंदर सी स्त्री खड़ी है। वह स्त्री इतनी रूपवती थी कि भस्मासुर एक क्षण के लिए भूल ही गया कि वह कौन है। उसने महिला से पूछा कि तुम कौन हो? महिला ने भस्मासुर से कहा कि वह मोहिनी है। फिर उसने मोहिनी से शादी करने का प्रस्ताव रखा। मोहिनी हंसी और वहां से चली गई। भस्मासुर ने मोहिनी का पीछा किया। मोहिनी ने भस्मासुर से कहा कि वह एक नर्तकी है, वह उसी व्यक्ति से शादी करेगी जो उसके साथ नृत्य करेगा। मोहिनी ने उत्सुकता से भस्मासुर से कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हें नृत्य सिखाऊंगी। अगर तुम मेरे कदमों का ठीक उसी तरह पालन करोगे जैसे मैं करती हूँ तो मैं तुम्हारी हो जाऊंगी और तुमसे शादी करूंगी। भस्मासुर ने केवल नृत्य पर ध्यान केंद्रित किया और कुछ नहीं। मोहिनी ने अपने सिर पर हाथ रखकर एक चाल चली जो उसको नृत्य सिखा रही थी। भस्मासुर ने एक बार भी बिना सोचे समझे ऐसा किया और भस्मासुर की शक्ति ने उसके लिए ही काम तमाम कर दिया और वह जलकर खाक हो गया। जब मोहिनी भस्मासुर की राख देख रही थी तभी शिव जी उनके सामने प्रकट हो गए। उसने मोहिनी को धन्यवाद दिया और उसने जवाब दिया, आपका स्वागत है। किसी की इच्छा पूरी करने से पहले दो बार अवश्य सोचे। वह गायब हो गई और भगवान विष्णु उनके स्थान पर खड़े हो गए। भगवान शिव ने भगवान विष्णु को उनकी मदद करने और भस्मासुर से बचाने के लिए धन्यवाद दिया।
ये कहानी कहीं ना कहीं हमें भी सीख देती है। वो क्यों? क्योंकि हम कई बार ऐसे काम क्रोध में आकर या फिर भावनाओं में आकर कर देते हैं बिना सोचे समझे। ये कहानी हमें सिखाती है कि बिना सोचे समझे हमें कुछ भी ना कहना चाहिए, ना कोई कार्य करना चाहिए। गुस्से में या फिर अत्यंत भावनाओं में आकर लिया हुआ निर्णय कई बार हमें ही संकट में डाल देता है। इसीलिए यह कहानी हमारे लिए काफी प्रेरणादायक रही और शिव जी को लेकर के, चमत्कारों को लेकर के, जो कथाओं को लेकर के आज का ये प्रश्न जो आपके मन में बना हुआ था वह भी क्लियर हुआ। हमारी आज की सावन special report में फिलहाल के लिए इतना ही। मैं लेती हूँ इजाजत। आगे की और स्पेशल रिपोर्ट्स और खबरों को देखने के लिए Khabar 24 News के साथ बने रहिए।